बोपाल में 1 जून से जनता कर्प्यू खुलने वाला है इससे पहले जनता को कोरोना वाइरस के प्रती जाग रूप करने के लिए सड़कों पर मध्य प्रदेश के मंत्री विश्वा सारंग उतरे हैं मंत्री विश्वास सारंग ने भुपाल कलेक्टर और अन्य अधिकारियों के साथ साइकल पर सवार होकर लोगों को कुरोना वायरस के प्रतीज जाग रुक किया और इस दौरान होम आइसोलेशन में रह रहे हैं मरीजों से भी मिले प्रदेश को अन्लॉक करने के लिए उन्होंने कहा सब ये कर रहे हैं और हमारा सभी से अनुरोध है कि हम सब मिलकर ये सुनिश्यत करें कि भुपाल को यदि अन्लॉक करना है तो हमें पॉजिटिविटी रेट कम करना होगा देखिए अब मध्यपेदेश को अनलॉक करना है तो हमें सुनिश्चित करना होगा कि हमें संक्रमंट की चेन को तोड़ना है और अब हमने निश्चित किया है बोपाल में की जो भी होम आइसोलेशन में पेशेंट है उनका फिजिकल वेरिफिकेशन करें उनसे मिलें उनकी जल कि सबी मास लगाएं भीडे खटी ना करें और होम आइसोलेशन में जो पेशेंट है उनसे मिल रहा है अनलॉक को लेकर भूपाल को लेकर क्या देखिए यही तैयारी है उसी तैयारी के लिए हम सब लगें और हमारा सबी से यही अन्रोध है कि हम सब मिलकर यह सुनिश्चित करें कि भूपाल को यही अनलॉक करना है तो हमें पॉजिटिविटी को नीचे लाना होगा जीरो पर हमें पॉजिटिविटी को लाना होगा